इतिहास की पुस्तक दूसरा भाग अध्याए एक सुलेमान के राज्य का आरंभ दाउत का पुत्र सुलेमान राज्य में स्थिर हो गया और उसका परमेश्वर यहोवा उसके संग रहा और उसको बहुत ही बढ़ाया और सुलेमान ने सारे इसरायल से अर्थात सहस्त्रपतियों, शत्पतियों, न्याईयों और इसरायल के सब रईसों से जो पित्रों के घरानों के मुख्य मुख्य पुरुष थे बाते की और सुलेमान पुरी मंडली समेत गिबोन के उचे स्थान पर गया क्योंकि परमिश्वर का मिलाप वाला तंबू, जिसे यहवा के दास मूसा ने जंगल में बनाया था, वह वही पर था, परन्तु परमिश्वर के संदुक को दाउद किरित्यारीम से उस थान पर ले आया था, जिसे उसने उसके लिए तैयार किया था, उसने तो उसके लिए यर पूर का पोता था, बनाई थी, वह गिबोन में यहुवा के निवास के सामने थी, इसलिए सुलेमान मंडली समेट उसके पास गया, और सुलेमान ने वही उस पीतल की वेदी के पास जाकर जो यहुवा के सामने मिलाप वाले तंबु के पास थी, उस पर एक हजार होमबली चढ उसी दिन रात को परमिश्वर ने सुलेमान को दर्शन दे कर उससे कहा, जो कुछ तू चाहे कि मैं तुझे दू वह मांग। जो भूमी की धूली के किनकों के समान बहुत है। अब मुझे ऐसी बुद्धी और ग्यान दे कि मैं इस प्रजा के सामने अंदर बहार आना जाना कर सकू। क्योंकि कौन ऐसा है कि तिरी इतनी बड़ी प्रजा का न्याय कर सके। परमिश्वर ने सुलेमान से कहा तेरी जो ऐसी ही मनसा हुई अर्थात तुने न तो धनसंपत्ति मांगी और न अईश्वरिय और न अपने बैडियों का प्रान और न अपनी दिरगायू मांगी। केवल बुद्धी और ग्यान का वरदान मांगा है। जिससे तु मेरी प्रजा का जिसके उपर मैंने तुझे राजा नियुक्त किया है न्याय कर सके। इस कारण बुद्धी और ग्यान तुझे दिया जाता है। और मैं तुझे इतना धनसंपत्ति और अईश्वर ये दूँगा जितना न तो तुझ से पहले किसी राजा को मिला और न तेरे बाद किसी राजा को मिलेगा।। तब सुलीमान गिबोन के उचे स्थान से अर्थात मिलापवाले तंबु के सामने से यरुश्लेम को आया। और वहां इस्राल पर राज्य करने लगा। फिर सुलिमान ने रत और सवार इकटे कर लिए और उसके चवदह सो रत और बारह हजार सवार थे और उनको उसने रतों के नगरों में और यरुशलिम में राजा के पास ठहरा रखा। और राजा ने ऐसा किया कि यरुशलिम में सोने चांदी का मुल्य बहुतायत के कारण पत्थरों कासा और देवदारों का मुल्य नीचे के देश के गिलरों कासा बन गया। और जो घुड़े सुलिमान रखता था वे मिस्र से आते थे और राजा के व्यापारी उन्हें से आता था और इसी दाम पर वे हित्यों के सब राजाओं और अर्राम के राजाओं के लिए उन्ही के द्वारा लाया करते थे